B Sc part three photochemistry में क्वांटम यील्ड और quantum efficiency and the experimental determination of quantum yield, determination of quantum और number of Einsteins of light absorbed. सबसे पहले क्वांटम यील्ड और क्वांटम एफिशिएंसी क्या होती है? प्रकाश रासायनिक तुल्यता का नियम या फोटो इक्विवेलेंस नियम केवल अवशोषण या प्राथमिक रासायनिक प्रक्रम के लिए ही प्रयुक्त होता है, अर्थात इसमें उत्पाद आगे और कोई अभिक्रिया नहीं करते हैं। जब प्रकाश का अवशोषण होता है तो पदार्थ का एक अणु एक फोटोन का अवशोषण कर अपघटित हो जाता है और अपघटित उत्पाद आगे कोई अभिक्रिया नहीं करे। ऐसी स्थिति में एक अनुपात एक का संबंध सही रूप से लागू होता है। लेकिन यदि प्राथमिक रासायनिक अभिक्रिया के साथ अन्य रासायनिक अभिक्रिया होती है, जैसे चेन रिएक्शंस में होता है, एक फोटोन के अवशोषण से कई अणु अपघटित हो जाते हैं, तब एक अनुपात एक का संबंध सही रूप से लागू नहीं होता, अर्थात रासायनिक तुल्यता का नियम एक अनुपात एक सही नहीं है। अतः क्रिया करने वाले अणुओं की संख्या एवं अवशोषित फोटोनों की संख्या में सही संबंध ज्ञात करने के लिए एक नए पद की आवश्यकता हुई, जो इसके साथ ही प्रकाश रासायनिक अभिक्रिया की क्रियाविधि तथा मात्रात्मक विश्लेषण को समझा सके। इस पद को क्वांटम यील्ड और क्वांटम एफिशिएंसी फाई द्वारा प्रदर्शित किया जा सकता है। किसी प्रकाश रासायनिक अभिक्रिया में क्वांटम दक्षता या क्वांटम यील्ड दिए गए समय में उत्पादों में रूपांतरित होने वाले अणुओं की कुल संख्या तथा उसी समय में अवशोषित होने वाले फोटोनों की कुल संख्या का अनुपात होता है। दूसरे शब्दों में क्वांटम यील्ड या क्वांटम एफिशिएंसी प्रति फोटोन या क्वांटम प्रकाश अवशोषण से अभिक्रिया करने वाले क्रियाकारी अणुओं की संख्या है। मैथमेटिकली फाई इज इक्वल टू दिए गए समय में अभिक्रिया करने वाले अणुओं की संख्या बटा उसी समय में अवशोषित होने वाले फोटोन या क्वांटों की संख्या या पदार्थ के अभिकृत होने की मात्रा अपॉन अवशोषित फोटोनों की मात्रा, या इसे इस रूप में भी हम कह सकते हैं कि दिए गए समय में अभिकृत मूलों की मात्रा बटा उसी समय अवशोषित आइंस्टीन की मात्रा या प्रकाश रासायनिक अभिक्रिया की दर अपॉन अवशोषित आइंस्टीन की संख्या या phi is equal to minus D A upon D T upon अवशोषित प्रकाश की ऊर्जा होती है। प्रकाश रासायनिक तुल्यता का नियम क्वांटम दक्षता का मान हमेशा एक होना चाहिए, लेकिन यह मान शून्य से लेकर टेन पावर सिक्स तक हो सकता है। प्राथमिक प्रक्रम के लिए क्वांटम यील्ड फाई का मान हमेशा एक होता है, जबकि सेकेंडरी प्रोसेस होता है तो क्वांटम यील्ड का मान परिवर्तित होता है। अर्थात फाई का मान प्राथमिक एवं द्वितीयक प्रक्रमों का समग्र परिणाम है और यह उस अभिक्रिया की प्रकृति पर निर्भर करता है। अतः क्वांटम यील्ड को ज्ञात कर हम सेकेंडरी प्रोसेस की प्रकृति को समझ सकते हैं। Now the experimental determination of quantum yield और क्वांटम एफिशिएंसी। यदि किसी प्रकाश रासायनिक अभिक्रिया की क्वांटम दक्षता को निम्नलिखित व्यंजक द्वारा व्यक्त कर सकें, अर्थात फाई is equal to दिए गए समय में अभिकृत मूलों की संख्या बटा उसी समय में अवशोषित आइंस्टीनों अर्थात फोटोनों की संख्या is equal to प्रकाश रासायनिक अभिक्रिया की दर बटा अवशोषित प्रकाश की ऊर्जा। अर्थात किसी प्रकाश रासायनिक अभिक्रिया के लिए क्वांटम यील्ड के निर्धारण के लिए निम्न पदों का निर्धारण करते हैं। दिए गए समय में पदार्थ के अभिकृत हुए मूलों की संख्या, उसी समय में निश्चित तरंगदैर्ध्य पर उसी पदार्थ द्वारा अवशोषित आइंस्टीनों या फोटोनों की संख्या या प्रकाश की तीव्रता का मापन, दिए गए समय में पदार्थ के अभिकृत हुए मोलों की संख्या दिए गए समय में रासायनिक बल गतिकी द्वारा ज्ञात कर लेते हैं, क्योंकि यह अभिक्रिया की दर है। Now the determination of number of Einstein's light absorbed और नंबर ऑफ फोटोन अब्जॉर्ब्ड और लाइट इंटेंसिटी। अवशोषित आइंस्टीनों व फोटोनों की संख्या या प्रकाश तीव्रता का निर्धारण थर्मोपाइल और फोटो इलेक्ट्रिक सेल या केमिकल एक्टिनोमीटर द्वारा करते हैं। सर्वप्रथम हम लेते हैं थर्मोपाइल। ताप विद्युत पाइल द्वारा या थर्मोपाइल द्वारा प्रकाश तीव्रता का निर्धारण कर सकते हैं। पाइल में भिन्न भिन्न धातुओं जैसे बिस्मथ और चांदी की संधि में एकांतर श्रेणी में जोड़कर इस श्रेणी को एक गैल्वेनोमीटर से जोड़ दिया जाता है। संधि के एक छोर को ब्लैक लैंप से ब्लैक कर दिया जाता है। पाइल की संधियों को प्रकाश से उद्भासित करने पर वे ऊर्जा का अवशोषण कर गर्म हो जाती हैं, व ताप बढ़ जाता है, जिससे गैल्वेनोमीटर में विक्षेप प्राप्त होता है जो प्रयुक्त प्रकाश की तीव्रता के संगत होता है। थर्मोपाइल को पहले से ही निश्चित प्रकाश भेजकर कैलिब्रेट कर लेते हैं, जैसा कि चित्र में दिखाया गया है। और दूसरा मेथड होता है फोटो इलेक्ट्रिक सेल।
प्रकाश की तीव्रता का निर्धारण प्रकाश विद्युत सेल द्वारा करते हैं। जब अल्ट्रावायलेट रेज सक्रिय धातु इलेक्ट्रोड जैसे सीजियम, पोटेशियम या सोडियम पर गिरता है तो धातु में से इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित करता है, जिसके परिणाम स्वरूप शेष धात्विक परमाणु धनात्मक हो जाता है। इलेक्ट्रॉन के उत्सर्जन का वेग अमीटर में परिवर्तित विद्युत धारा द्वारा नाप लिया जाता है। यह विद्युत धारा विकिरण की तीव्रता के समानुपाती होती है। थर्ड जो मेथड है वह है बाय केमिकल एक्टिनोमीटर। इस विधि में किसी प्रकाश सुग्राही पदार्थ का चयन करके उसके विलयन में से पदा प्रकाश को एक निश्चित समय के लिए गुजारा जाता है। प्रकाश गुजारने से पूर्व व बाद में पदार्थ का निर्धारण किसी भौतिक या रासायनिक चालकता, विभवमापी आदि द्वारा कर लेते हैं। पदार्थों की अपघटित मात्रा से प्रकाश की तीव्रता का निर्धारण कर लेते हैं। इसी में प्रयुक्त जो प्रकाश सुग्राही पदार्थ होते हैं उनको केमिकल एक्टिनोमीटर या एक्टिनोमीट्री कहते हैं। For example uranyl oxal oxalate actinometer, uranyl oxalate actinometer, oxalic uranyl oxalate actinometer में ऑक्जेलिक एसिड जो कि यूरेनिल आयन का सुग्राही है का अपघटन होता है। इस एक्टिनोमीटर में point zero five M point zero five M oxalic acid M point zero one M uranyl sulphate का जलीय विलयन लेते हैं। इस विलयन पर 250 एनएम से 450 एनएम परास की अल्ट्रावायलेट रेज गिराई जाती है। Excited U O two plus two ion अवशोषित ऊर्जा को ऑक्जेलिक एसिड में स्थानांतरित करता है, जिससे इसका अपघटन हो जाता है। अभिक्रिया को हम निम्न प्रकार से रिप्रेजेंट करते हैं। U O two plus two plus H nu is equal to excited state of U O two plus two and this excited molecule will decompose the oxalic acid. विलयन में अपघटित ऑक्जेलिक एसिड की मात्रा का निर्धारण विलयन को प्रकाश से उद्भासित करने से पूर्व व बाद में के एम एन ओ फोर से उसका टाइट्रेशन कर लिया जाता है। परमैंगनेट आयन यूरेनिल आयन को प्रभावित करते हैं। इस अभिक्रिया की क्वांटम यील्ड 0.57 है। अतः इस अपघटित ऑक्जेलिक एसिड की मात्रा से अवशोषित फोटोन की संख्या या प्रकाश की तीव्रता की गणना करते हैं। सभी प्रयोगों में मोनोक्रोमेटिक प्रकाश ही प्रयुक्त करना चाहिए, अतः इसके लिए मोनोक्रोमेटर का उपयोग करते हैं। आजकल यूरेनिल एक्टिनोमीटर के अलावा अन्य एक्टिनोमीटर जैसे फेरिऑक्सिलेट, रेनी के सॉल्ट, एवरक्रॉम आदि का भी उपयोग करते हैं। प्रकाश रासायनिक अभिक्रिया की यह प्रयोग व्यवस्था दिखाई गई है। जैसा कि हमने चित्र में दिखाया है, चित्र 4.6 में दिखाए अनुसार एल मरकरी वॉश लैंप या टंगस्टन लैंप है जो प्रकाश का सोर्स है। इसमें से प्रकाश लेंस ए द्वारा मोनोक्रोमेटर बी में गुजरकर स्लिट एस द्वारा अभिक्रिया सेल डी जिसमें विलायक का विलयन में खिड़की W1 से गिरता है तथा खिड़की W2 द्वारा रिकॉर्डर आर द्वारा मापन कर लेते हैं। बाद में सेल को कार्यकारी पदार्थ के विलयन में भरकर उतने ही समय तक प्रकाश भेजते हैं, वह आर का मापन कर लेते हैं। इन दोनों अवस्थाओं में प्राप्त प्रकाश की तीव्रता का अंतर ही अवशोषित प्रकाश की तीव्रता होता है। Now the factor affecting the quantum yield. Quantum yield को प्रभावित करने वाले चार मुख्य कारक होते हैं। पहला, ताप का प्रभाव। ताप के बढ़ने पर क्वांटम यील्ड में थोड़ी सी वृद्धि होती है, अर्थात अमोनिया की अपघटन की क्वांटम यील्ड 100 डिग्री सेंटीग्रेड बढ़ाने पर 15 से 20 प्रतिशत बढ़ जाती है। तरंग दैर्ध्य का प्रभाव, साधारणतः तरंग दैर्ध्य के बढ़ने पर क्वांटम यील्ड में कमी आती है, because all we know that E is inversely proportional to lambda. प्रकाश की तीव्रता का प्रभाव, प्रकाश की तीव्रता बढ़ाने पर क्वांटम यील्ड घट जाती है। अगला जो प्रभाव है निष्क्रिय गैसों का प्रभाव। निष्क्रिय गैसों की उपस्थिति में साधारणतः प्रकाश रासायनिक अभिक्रियाओं की क्वांटम यील्ड में वृद्धि होती है। अतः प्रकाश रासायनिक अभिक्रिया में ताप स्थिर रखना चाहिए और मोनोक्रोमेटिक लाइट का उपयोग करना चाहिए। Thank you.